आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, मैं हूं मनीष भदौरिया। उत्तर प्रदेश में काफी लंबे समय से चल रहा शिक्षा मित्र मामला काफी चर्चा में का विषय बना हुआ है। पिछली सरकार में बढ़े हुए मानदेय के साथ नौकरी कर रहे शिक्षा मित्रों को दो हज़ार सत्रह में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद दोबारा पुनः संविदा कर्मी वाले कम मानदेय पर नौकरी करनी पड़ रही है, जिसको लेकर राजधानी लखनऊ के इको गार्डन में बड़ी संख्या में शिक्षा मित्र पहुंचे। उन्होंने अपनी छह सूत्री मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया। उनका कहना है कि हम सरकार का विरोध नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपना दर्द बयां कर रहे हैं।
हमारा प्रतिनिधि मंडल गया है, वो वार्ता भाई बैठिए आप लोग, गिरीश जी बैठिए, तभी हम शुक्ला जी को आमंत्रित करेंगे। मिश्रा जी, तब तक हम शुक्ला जी को नहीं बुलाएंगे जब तक लोग बैठेंगे। प्रदेश के महामंत्री बहुत ही तेज तरार, उनके साथ में भाई सुशील यादव जी जो लखनऊ से बिलोंग करते हैं, बरेली जनपद के हमारे प्रदेश के मंत्री भाई कौशल किशोर जी, इसी श्रृंखला में हमारे बनारस से बिलोंग करते हैं श्री राम द्विवेदी जी, शिव श्याम मिश्रा जी, सम्मानित मंच और मंच पर बैठे आज के कार्यक्रम की शोभा बढ़ाते हुए प्रदेश के संरक्षक, शांति रखिए, अभी वो बोलेंगे, थोड़ा धैर्य रखिए, थोड़ा आप लोग बैठ जाइए।
अनाउंस कौन कर रहा है जी? अनाउंस कौन कर रहा है अभी तो?
इसीलिए हमने।
इस वक्त हम मौजूद है राजधानी लखनऊ के इको गार्डन में और यहाँ पे तमाम शिक्षक जो शिक्षा मित्र हैं वो अपने धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। एक तरफ तो योगी सरकार जो है तमाम शिक्षकों के लिए और युवाओं के लिए नई नई योजनाएं लाते हैं, नई नई अपनी योजनाएं दिखाते हैं और शिक्षा के लिए नई नई प्रणालियां ला रहे हैं, आयोग बना रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ जो शिक्षा मित्रों का कहना है कि छः साल से हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन अभी तक हमें जो पहले चालीस हज़ार रुपया मिलता था वेतन, अब दस हज़ार मिलना लगा है मिलने लगा है। तो वही देखते हैं कि दस हज़ार में हम, वही शिक्षा मित्रों का कहना है कि दस हज़ार में हमारा जीवन यापन नहीं हो रहा है और इस पे योगी सरकार की कार्रवाई करना चाहिए, क्योंकि जो ये महंगाई है, बेरोजगारी जो बढ़ती जा रही है। और उनको साथ साथ ये भी कहना है कि तमाम ऐसे आठ हज़ार शिक्षा मित्रों का इसीलिए मौत हो गया है क्योंकि उन्होंने अपने जीवन यापन नहीं कर सकते थे। और ऐसी कई ऐसे कारण है जिसे शिक्षा मित्र अपने जीवन यापन नहीं कर रहे। और इन्हीं सब मांगों को लेके आज शिक्षा मित्र जो है यहाँ पे धरना प्रदर्शन करना है और साफ तौर पर योगी सरकार से और गवर्नमेंट से पूरी तरह से अपनी मांग कर रहे हैं कि हमें अपनी जो फैसला सुनाए और हमें अपना हक दे, हम अपना सम्मान बचाएं। तो जानते हैं यहाँ के जो शिक्षा मित्र हैं उनसे कि वो उस पर अपना क्या प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
मैं शिवेंद्र प्रताप सिंह, प्रदेश महामंत्री शिक्षा में शिक्षक संघ से।
सर, ये जो धरना आप लोग दिए हैं, किस लिए धरना दे रहे हैं और क्या इसका कारण है?
ये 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 हमारा धरना नहीं, ये हमारा सम्मेलन है शिक्षा मित्रों का। और ये हम लोगों का एक तरीके का जो है, एक तरीके का हम लोगों का निवेदन निवेदन है सरकार से कि बीस साल से हम लोग हम जो है गरीब अंचलों के जो भी शिक्षा मित्र हैं, हम लोग जो है मेहनत से पढ़ा रहे हैं, बच्चों को बच्चों बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं, तो हम लोगों का भी जो है स्थायी समाधान किया जाए। हम लोगों का जो है इस समय जो अल्प मानदेय मिल रहा है उसमें जीवन निर्वाह करना बहुत कठिन हो गया है। तो हम चाहते हैं कि हमारे शिक्षा मित्रों के लिए एक स्थायी समाधान बनाया जाए और हमको सम्मानजनक वेतन दिया जाए।
जी। तो सर, इस पे आप क्या मांग कर रहे हैं? आपका पहले चालीस हज़ार था, अब दस हज़ार घटा दिए हैं, तो उसको लेकर जो आप लोग ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, इसमें आगे मतलब मान लीजिए सरकार इसको एक्सेप्ट भी करती है तो इसके आगे क्या मांग हो सकती है?
अगर सरकार हमारे द्वारा जो भी हमारे मांग पत्र दिया गया है अगर उसको स्वीकार कर लेती है तो हम लोग स्कूलों में बच्चों को पढ़ाने के लिए, शिक्षकों का काम है स्कूलों में बच्चों को पढ़ाना, धरना प्रदर्शन या सम्मेलन नहीं है। और हम सरकार का खुद से ऐसा स्वागत सम्मेलन करना चाहते हैं कि हम लोगों का कोई वो अपना एक कायाकल्प करे शिक्षा मित्रों का, कि आगे से जो है हम लोग सरकार का अभिनंदन कर सकें।
आइए और भी लोग यहाँ से बात करते हैं। सर, आपका क्या कहना है जो अपने ये धरना प्रदर्शन हो रहा है, शिक्षा मित्र के जो सम्मान बचाओ, जो उनके चालीस हज़ार पहले था अब दस हज़ार कर दिया गया है, उसके लिए धरना प्रदर्शन करने उस पर क्या कहेंगे आप?
पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा शिक्षा मित्रों का केस हम लोग हार गए, जिसमें हम लोग बगैर टेट पास किए शिक्षा मित्र सहायक अध्यापक बने थे। उसके बाद में उस समय शिक्षा मित्रों को मानदेय नहीं, पूरा वेतन मिलता था और वो वेतन करीब अड़तीस हज़ार से बयालीस हज़ार रुपये था। लेकिन उसके बाद में दो हज़ार बाईस तक एक भी पैसे की बढ़ोतरी नहीं हुई। जिन महिला शिक्षा मित्रों का समायोजन अपने मायके में हुआ था, उनकी ससुराल अगर सौ किलोमीटर दो सौ किलोमीटर हो गई तो आज तक वो वहीं पर ही रह रही हैं, पढ़ा रही हैं, तो बहुत बड़ी उनके लिए दिक्कत है। दूसरी एक समस्या है कि शर्तकालीन में विद्यालय बंद रहते थे, उसका पंद्रह दिन का मानदेय नहीं काटा जाता था, लेकिन वर्तमान में पंद्रह दिन का मानदेय इस समय काटा जा रहा है, जो कि इकतीस दिसंबर से एक जनवरी से चौदह जनवरी तक। ये बहुत बड़ी समस्या है। दूसरी समस्या यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि जो लोग टेट पास करते जाएं उनको सहायक अध्यापक के रूप में नियुक्त किया जाए, लेकिन सरकार ने सुपर टेट लगाया। सुपर टेट के बाद में उसकी जो परसेंटेज है उसको बढ़ाने का काम किया, उसको भी शिक्षा मित्रों ने पास करने का काम किया, लेकिन उसके बाद भी तमाम ऐसे शिक्षा मित्र हैं जो सीटेड हैं, टेट हैं, लेकिन उनको सहायक अध्यापक का दर्जा नहीं मिला।
शिक्षा मित्रों को इस महंगाई को देखते हुए बहुत कम मानदेय मिलता है। सरकार अपनी तरफ से क्या करती है वो सरकार का कोई व्यू सामने दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन शिक्षा मित्रों की पुनः मांग है कि हमें स्थायी किया जाए, लेकिन सरकार कोई भी स्पष्ट रणनीति नहीं बनाती है। एक कमेटी भी बनी थी बहुत पहले, उसका आज तक कोई पता नहीं लगा। हम लोग लगातार सरकार के संपर्क में हैं, लगातार संपर्क करके प्रयास करते हैं कि शिक्षा मित्रों का कुछ भला हो सके। उसी संदर्भ में आज हमारी एक चेतावनी रैली कह सकते हैं, शिक्षा मित्र सम्मान बचाओ रैली कह सकते हैं। शिक्षा मित्रों के संगठन को मजबूत करने के लिए, शिक्षा मित्र सरकार से एक अच्छी वार्ता करने के लिए आज हम लोग यहाँ पर एकत्रित हुए हैं, जिसमें तमाम भारतीय जनता पार्टी से विधायक और आदरणीय मंत्री और कौशल किशोर जी से बात हुई है और संभवतः बीस फरवरी को कार्यक्रम मिलेगा।
तो इस पे सरकार के क्या कहना है? जैसे आपने कहा कि कौशल विकास मंत्री से हमारी बात हुई, तो उनका क्या कहना है? क्या सरकार इस पे क्या अगली कार्रवाई या अगली फैसला क्या ले सकती है?
अब सरकार की अभी मंशा तो स्पष्ट है नहीं, लेकिन हम लोग संपर्क में हैं, अपना तालमेल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि बेहतर से बेहतर हो सके, वो हमें हम लोगों को मिले, ताकि उससे हम लोगों का जीविकोपार्जन हो सके, परिवार चल सकें, सही से बच्चों को पढ़ा सकें। और हम लोगों की एज भी काफ़ी हो गई है, पचास साल बाव बयालीस साल से बावन साल तक के लोग हैं। दूसरा, जो अकाल मौतें हो रही हैं, जो लोग सुसाइड कर रहे हैं, उस पर थोड़ा अंकुश लगे। लगभग हर रोज़ एक दो लोग,
तो आप कितने साल तक चालीस हजार रुपया वेतन पाए और आप अब जाके दस हजार, कितने साल तक आपको मिला?
ए, कुछ साथी हमारे लगभग तीन साल तक पाए थे और कुछ साथी दो साल तक पाए थे। दो बार में हम लोगों का चयन हुआ, हम लोगों तीन साल तक।
आपको कितने साल तक मिला था? तो आपने देखा यहाँ के जो तमाम शिक्षक जो अध्यापक हैं उनका साफ तौर पर यही कहना है कि जो सरकार हमारी अड़तीस हज़ार पहले सैलरी रखी थी, अब दस हज़ार करी, तो इस महंगाई में हमारा जो जीवन यापन है वो सही से नहीं हो पा रहा है। और इसी के लिए हम सरकार से आज निवेदन कर रहे हैं और निवेदन कर रहे हैं कि सरकार हमारी मांग को पूरा करे। खासतौर पर कई ऐसी परेशानियाँ शिक्षा मित्र के हैं जो कि औरतों को जो आने जाने में दूरी पड़ जाती है, उनकी भी जो अदली बदली नहीं हो पाती है, तो इसे तमाम ऐसी सुविधाएं हैं। तो आइए जान आप लोग निवेदन कर रहे हैं या चाहे बोल सकते हैं धरना प्रदर्शन कर रहे हैं जो आप लोग सभी जुट के, तो ऐसी क्या क्या आप लोग की कारण है?
देखिए, दिक्कतें जो भी रही, प्राथमिक विद्यालय में एक काम करने वाला शिक्षक उसको साठ से सत्तर हज़ार मिलता है, शिक्षा मित्र को दस हज़ार मानदेय मिलता है। जब वो शिक्षक बन गया तो ऑलरेडी वो पहले बी ए पास था, बी टी सी पास था, बी एड पास था, तो उसको सरकार ने अनदेखी करके उनको हटा दिया। मानिए सुप्रीम कोर्ट का जो आर्डर है उसका भी गलत तरीके से यहाँ पर आदेश किया गया है, जबकि शिक्षा मित्रों को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो टेट पास है उन लोगों को यहाँ सरकार एक व्यवस्था बनाए, इनको शिक्षक पद पर रखते हुए टी टी करा दे। वो सरकार नहीं कराई, वो सरकार ने उनको ढकेल करके शिक्षा मित्र पद पर ला दिया, जो कि नहीं लाना चाहिए था। भाई वहाँ पर संविदा कर्मी है, वही उस स्कूल में अस्सी हज़ार काम करने वाला पढ़ाता है, वहीं दस हज़ार काम करने वाला पढ़ाता है, और वो सबसे अच्छा पढ़ाता है क्योंकि वो उसी प्राथमिक विद्यालय के गाँव का रहने वाला है।
क्योंकि जो भर्ती हुई थी वहाँ पर मेरिट के आधार पर हुई थी, सबसे ज़्यादा नंबर वाला शिक्षक बना था, शिक्षा बना था।
चलिए सर, आप क्या कहना चाह रहे हैं इस पे?
मेरा एक क्वेश्चन है, विद्यालयों में जो शिक्षा मित्र पढ़ा रहा है, क्या कर रहा है?
जी बताइए।
वो शिक्षक है, पढ़ा रहा है तो शिक्षक है, और देखा जाए तो उसको अयोग्य बता दिया जाता है। अगर मानता हूं कि अयोग्य शिक्षा मित्र है तो उससे तो स्कूल को, बच्चों को प्रभावित करा जा रहा है, यानी वो तो साक्षर बनेंगे, शिक्षित तो बनेंगे ही नहीं। जब वो अयोग्य है या इस लायक नहीं है कि उसको वेतन दिया जाए या कोई अदरवाइज ये चीज़ है, और वही काम एक शिक्षक कर रहा है और वही काम शिक्षा मित्र कर रहा है, इसका मतलब है उसको शिक्षा को प्रभावित करा जा रहा है। केवल बच्चों को जो साक्षर बनाया जा रहा है इसे शिक्षित नहीं बनेगा मेरे हिसाब से तो, अगर अयोग्य पढ़ा रहा है तो। इसीलिए मैं कहना चाहूँगा कि इनसे पढ़वाने का तो कोई मतलब ही नहीं होता, तो इनको बाहर करना चाहिए कायदे में, तो कायदे में इनको बाहर करना चाहिए। लेकिन सरकार फिर भी जनता को क्यों गुमराह कर रही है इनसे पढ़वा कर? इन इनको पढ़वा कर वो क्यों आ, मतलब गुमराह कर रही है, समाज को क्यों अशिक्षित कर रही है? अगर ये अयोग्य हैं तो इनसे ना पढ़वाए, मेरा ये क्वेश्चन है, ठीक है। और अगर अगर ये काबिल हैं तो काबिलियत के हिसाब से समान कार्य के लिए समान वेतन होना जरूरी है। आज इनसे बीस बाईस वर्ष का अनुभव इन्हें करते करते हो गया, पढ़ाते पढ़ाते हो गया, ठीक है, और सरकार जो है इनके लिए वेतन के नाम पर इन्हें अयोग्य घोषित कर रही है। तो मेरा यही सवाल है सरकार से कि सरकार इनको या तो अधिनियम लाकर, जो एक्सपीरियंस इनके पास में है, अनुभव है, और मैं समझता हूँ अनुभव हर किसी के लिए किसी विभाग में हो, अनुभव बहुत बड़ी चीज़ होती है, ठीक है। तो इससे वकील को जज बनाया जा सकता है, एक आ, पुलिस को, एक सिपाही को सी ओ तक बना दिया जाता है, इंस्पेक्टर तक बना दिया जाता है। तो जब ये प्राइमरी पढ़ाने वाले शिक्षा मित्र बीस साल से पढ़ा रहे हैं, और मैं समझता हूँ अच्छी शिक्षा दे रहे हैं, अगर जाके देखें आप लोग ज़मीन स्तर पर देखें तो, और कार्य भी समय से पहले और समय के बाद में भी ये कार्य कर रहे हैं, जिस तरीके से कर रहे हैं, चूंकि स्थानीय आदमी है, तो इस योग्यता को इस योग्यता को ये लोग आ, आ, दिखा क्यों नहीं रहे हैं, अयोग्य में क्यों बदल रहे हैं? तो मेरा ये मेरा ये क्वेश्चन है।
अयोग्यता में बदल रहे हैं उसको।
जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं?
मैम, हम ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे कि हम शिक्षा मित्र बीस या बाईस सालों से पढ़ा रहे हैं और फिर भी सरकार हमें दस हज़ार रुपये में मानदेय दे रही है, जबकि हमारा बराबर वाला जो सीट पे बैठा है वो सत्तर हज़ार पिछहत्तर हज़ार मतलब वेतन पा रहा है और उसका वेतन कभी भी नहीं काटा जाता है। जबकि हमारा अब जनवरी में पंद्रह दिन का मानदेय काट दिया जाता है, दस हज़ार वाले मिलने वाले को पाँच हज़ार मानदेय काट दिया जाता है और जिसको पचास हज़ार या सत्तर हज़ार मिल रहा है उसको सात सौ रुपये तक नहीं काटा जाता है। ये हमारे साथ अन्याय नहीं हो रहा तो क्या हो रहा है? ये हम माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुनय विनती कर रहे हैं कि हमें भी जो वो शिक्षा बराबर में शिक्षक ग्रहण करा रहे हैं, हम भी उसी सीट से करा रहे हैं, तो कम से कम उसके समान तो वेतन होना चाहिए ना।
सिर्फ एक ही हमारा सवाल है उनसे, एक ही विनती है हमारी कि हमें भी मान सम्मान हमारा बरकरार रखा जाए, जिससे हम अपने बच्चों का पालन पोषण कर सकें जो नहीं कर पा रहे हैं अब।
मैं आपके चैनल के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री महोदय से कुछ प्रश्न करना चाहता हूं। देखिए, वर्ष दो हज़ार सत्रह से जब से हमारे शिक्षा मित्र साथियों का समायोजन रद्द हुआ था पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह, तब से आज तक छः साल हो गए हैं। छः साल में एक पैसे की भी मानदेय वृद्धि नहीं की। आखिर क्या गलती है शिक्षा मित्रों की कि एक इतनी महंगाई के इस बढ़ते दौर में कहाँ से शिक्षा मित्र अपने माता बूढ़े माता पिता की दवाई का खर्चा उठाए, कहाँ से अपने बच्चों को पढ़ाए लिखाए, कहाँ से बड़े हो रहे बच्चों की शादी करे। लेकिन मुख्यमंत्री महोदय को इस तरफ ध्यान देना चाहिए और बढ़ती हुई महंगाई में शिक्षा मित्रों के मानदेय में तत्काल तौर पर यदि वृद्धि कर दें, और कल चाहें तो कल के कल कर सकते हैं। कैबिनेट की बैठक में एक प्रस्ताव पास करके शिक्षा मित्रों का मानदेय चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार रुपये कर दें। कहीं पर से भी सुप्रीम कोर्ट का कोई भी निर्णय आड़े हाथों नहीं आएगा, कोई रुकावट नहीं आएगी। तो मैं अनुरोध करना चाहूँगा आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय से कि जब तक एक स्थायी समाधान शिक्षा मित्रों के हित में नहीं निकलता है तब तक तत्कालिक तौर पर शिक्षा मित्रों को राहत देते हुए उनका मानदेय पैंतालीस हज़ार रुपये प्रतिमाह करने की कृपा करें। धन्यवाद।
सर आपको क्या?
मेरा नाम संजय चौधरी है, बुलंदशहर से। मेरी भी यही मांग है कि शिक्षा मित्रों के लिए एक सम्मानजनक मानदेय होना चाहिए, जिससे वो अपना लालन पालन कर सकें, घर का खर्च उठा सकें। और इतने अल्प मानदेय में शिक्षा मित्र अगर विद्यालय जाता भी है, वो काम करता है, तो उसका मन शिक्षण कार्य में ना लगते हुए कहीं ना कहीं वो उलझनों में रहता है। और सरकार चाहती है कि अच्छी शिक्षा हम बच्चों को दें, तरीके से उन्हें पढ़ाएं, हर हर जो भी कार्य कर रहे हैं अच्छे से हो, तो हमें कम से कम सम्मानजनक मानदेय होना चाहिए। जैसा अभी मेरे भाई ने बताया, चालीस पैंतालीस हज़ार कम से कम इतना हो। वो ये कह रहे हैं कि वेतन वेतन नहीं, हमें मानदेय ही रहने दो, लेकिन पैसा ठीक ठाक हो।
तो सरकार का भी तो कहना है कि टेट और सीटेट पास करिए और फिर आप जो भी जैसे भी होगा उसकी।
मैंने नहीं, टेट और सी टेट हमारे बहुत लोग कर चुके हैं, और उसके बाद सबसे बड़ी समस्या यहाँ आ रही है कि पहले उन्होंने टेट के लिए बोला, फिर सुपर टेट हो गया। सुपर टेट में तीस तीस तैंतीस पे होता था, फिर उसके बाद वो बढ़ा दिए गए बाहर अंक। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक यंग बॉय और एक अधिक एज वाले कहीं ना कहीं अंतर आता है उसका। जब लगातार हम रनिंग में थे और हमारी पढ़ाई चल रही थी, उस समय हमें जॉब के लिए फाइट करना कोई बड़ी बड़ी बात नहीं थी। अब इतनी उलझनों के बाद में इतनी समस्या, फिर भी हम वहाँ पहुँच रहे हैं, फिर भी हमें जॉब नहीं मिल पा रही है, तो कहीं ना कहीं बहुत दुखद।
करके शिक्षा मित्रों का समायोजन बाहर बहाल कर दें। और जब तक समायोजन बहाल नहीं होता है तब तक कम से कम चालीस हज़ार रुपये का मानदेय, क्योंकि दस हज़ार मानदेय में घर का परिवार का पालन पोषण नहीं हो रहा है। और माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन करेंगे कि हम लोगों का समस्याओं को देखते हुए कम से कम चालीस हज़ार रुपये मानदेय और बासठ वर्ष की सर्विस और फिर समायोजन का रास्ता की पैरा चार में संशोधन करके हमारा समायोजन हो सकता है, क्योंकि हमारी नियुक्ति दो हज़ार नौ के पहले हुई है और दो हज़ार नौ से पहले जो है शिक्षा अधिकार अधिनियम नहीं लागू था, इसलिए हम लोगों पर टी टी नहीं लगता।
तो आप तो बी टी सी है ना?
जी जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं सर इस पे?
हम कहना चाह रहे हैं कि पैरा फोर में संशोधन करके सभी शिक्षा मित्रों को जो है समायोजन बहाल किया जाए, और जब तक नहीं बहाल किया जाता तब तक हम लोगों का मानदेय चालीस हज़ार होना चाहिए, क्योंकि परिवार के
तो सर ये चालीस हजार कब तक आप लोग ने अपना सैलरी में मिला और अब दस हजार कर दिया, कब से ये हुआ?
चालीस हज़ार हमें पच्चीस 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 जुल इकतीस जुलाई तक हमको चालीस हज़ार मिला है।
अच्छा
इकतीस जुलाई दो हज़ार सत्रह तक, पच्चीस जुलाई को समायोजन निरस्त हुआ, उसके बाद जो है हमको इकतीस जुलाई तक का वेतन मिला चालीस हज़ार।
जी,
एक अगस्त दो हज़ार सत्रह से अब तक हम लोगों को दस हज़ार मानदेय मिल रहा है, जिसमें परिवार का भरण पोषण नहीं चल रहा, बच्चों की पढ़ाई और बेटियों की शादी और उच्च शिक्षा के लिए हम लोगों के पास कर्ज के अलावा कोई विकल्प नहीं है। इसमें करीब आठ हज़ार हमारे शिक्षा मित्रों की जाने अवसाद में या बच्चों की खर्च ना दे पाने के, पढ़ाई लिखाई ना करा पाने, समाज में एक प्रतिष्ठा उनकी डाउन हुई, इसलिए भी अवसाद में आठ हज़ार लोगों की मृत्यु भी हो चुकी है।
सर आप इस पे क्या कहना चाह रहे हैं, क्या मांगे आप?
मैडम मैडम हम ये कहना चाह रहे हैं, बीस बाईस साल हो गए, आप देख रहे हैं हमारी एज कितनी लगभग हो चुकी है।
जी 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 जी,
और जहाँ हमारे कंपोजिट विद्यालय है, वहाँ जैसे हमारा ही विद्यालय कंपोजिट है, उसमें जूनियर में एक शिक्षिका है। हम जूनियर में भी पढ़ाते हैं दस हज़ार रुपये में, हम वहाँ भी समय दे रहे हैं। और दस हज़ार रुपये में कैसे गुजारा हो रहा है? ये महंगाई देखिए आप, दो सौ रुपये किलो सरसों का तेल, दो सौ रुपये किलो सरसों का तेल, जहाँ हमें पहले जो चालीस हज़ार रुपये मिलता है उसमें सत्तर से अस्सी रुपये सरसों का तेल था, और जब चालीस से हम दस पे आए, दो सौ रुपये सरसों का तेल है। बच्चों के तीन बच्चे हैं।
आपकी मांगे क्या है, मांगे क्या है सरकार?
हमारी मांगे ये हैं कि अगर आपकी कोई व्यवस्था, अगर आपको ये पद नहीं देना चाह रहे तो ऐसी व्यवस्था कर दीजिए कि मान लो जो अपना दो दो तीन तीन बच्चे हैं, माँ बाप है, उनका गुजारा तो आराम से व्यक्ति कर सके।
जी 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 बिल्कुल
उसी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं अस्सी हज़ार वाले वो, और उसी विद्यालय में हम दस हज़ार में पढ़ा रहे हैं, और वही विषय पढ़ा रहे हैं।
जी
ऐसा तो है नहीं हम अलग से पढ़ा रहे हैं, मेहनत भी ज़्यादा कर रहे हैं, स्कूल भी खोल रहे हैं, हम ही बंद भी हम ही कर रहे हैं, और हमें दस हज़ार रुपये। अब ये पंद्रह दिन का जो आपके विंटर वेकेशन, जो शीतकालीन जो अवकाश पड़ा है, बताओ कितनी विडम्बना है इस देश में। मान लो सरकार, योगी जी हैं, मोदी जी हैं, इतने अच्छे शासन चला रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, हम लोग उसी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, अस्सी हज़ार उसी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, उनको मिलेगा पंद्रह दिन का, और हम लोग हम लोग हमारे बच्चे नहीं है क्या? हम हवा खाते हैं, पानी खाते हैं, ऐसी समस्या समझ में नहीं आ रही, हमें क्यों नहीं दे रहे अभी? भाई हमें भी मिलना चाहिए। अन्याय है, घोर अन्याय है ये शिक्षा मित्रों के साथ।
तो आप लोग ने सरकार से भी बात किया, शिक्षा कौशल विकास मंत्री से भी बात की, तो इस पर उनका क्या कहना है?
अब वो हमेशा आश्वासन ही मिलता है, बस छः साल हो गए लगभग, पिछला पूर्व कार्यकाल बीजेपी के रहा, फिर दोबारा बीजेपी का शासन आया, लेकिन समस्या जस की तस है।
जी
बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके मानदेय में वृद्धि हुई और हमारे छः साल में सौ रुपये वृद्धि नहीं हुई, आज से दस रुपये वृद्धि नहीं हुई। बताओ कितनी बड़ी विडम्बना है। अगर आप घर में किसी को रखेंगे, बच्चे खाना बनाने वाले को किसी को रख लो, तो आप कम छः साल में सौ दो सौ बढ़ाते होंगे, हज़ार दो हज़ार नहीं, लेकिन छः साल में हमारा दस रुपया नहीं बढ़ा है। बताओ कितनी बड़ी समस्या है, तीन तीन चार चार बच्चे, अब सब बच्चे शादी लायक हो गए और बच्चे पढ़ भी रहे हैं, किसी का इंटर में, हाई स्कूल में, अभी एज ही इतनी हो चुकी है। अब बीस बीस साल का योगदान हमारा बुलाया जा रहा है, तो ये क्यों हमारे साथ ऐसा अन्याय क्यों कर रहे हैं आप? गलत है ना ये तरीका। हम इतनी मेहनत से पढ़ा रहे हैं, आपकी जो आपकी जितनी योजनाएं चल रही हैं सरकार की, आपकी आपको मैं बताऊं, बाल गणना, जनगणना, आपकी डी बी टी, जो डी बी टी कार्यक्रम आप सरकार का जो पैसा वैसा बच्चों का आ रहा है, वो जितने भी प्रोग्राम चल रहे हैं, आपका निपुण भारत, उसमें हम बढ़ चढ़ के हिस्सा देते हैं हमेशा। हम अस्सी हज़ार वाले से कम काम नहीं करते। हम ये नहीं करेंगे आप अस्सी हज़ार मत दीजिए, हमें कोई
आपका क्या कहना है?
हाँ मैडम, कहना यही है कि हम लोग बीस साल से बेसिक शिक्षा में अपना योगदान दे रहे हैं। जैसा एक शिक्षक पढ़ा रहा है उससे हम लोग ज़्यादा भी मेहनत कर रहे हैं, फिर भी हम हम लोगों को समायोजन करने के बाद दो साल हम लोगों ने वेतन भी लिया है और वेतन लेने के बाद दो हज़ार सत्रह में हम लोगों का जो है समायोजन निरस्त कर दिया गया। उसके बाद हम लोगों की इतनी दीन दुर्दशा हो गई है कि हम लोग अपने परिवार का भरण पोषण भी नहीं कर सकते दस हज़ार में आज की महंगाई में। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ मुख्यमंत्री जी से कि वो अपना जान के, अपना मान के हम लोगों को जो है ए, हमारे परिवार को देखते हुए, हमको उचित महंगाई को देखते हुए जब तक समायोजन नहीं करते हैं तब तक मानदेय में बढ़ोतरी करें जिससे हमारा भरण पोषण हो सके। और हम ए,
तो आपने अभी सरकार से भी बात, कौशल शिक्षा विकास मंत्री से भी बात की, उनका क्या आश्वासन था?
नहीं नहीं उन्होंने तो यही कहा है कि बीस फरवरी का फरवरी को आप लोगों का कार्यक्रम होगा, उसमें मैं ये वादा लेता हूँ, ये आश्वासन लेता हूँ कि आप लोगों के कार्यक्रम को जो है आपके बातों को जो मुख्यमंत्री के द्वारा करवाएंगे, उन्होंने यही आश्वासन दिया है।
जी सर, जो अभी आप शिक्षा मंत्री के लिए, जो शिक्षा विभाग के लेके आप जो धरना दे रहे हैं, उसका क्या क्या मांग है?
देखिए, मैं शिव कुमार शुक्ला, प्रदेश अध्यक्ष, उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र संघ उत्तर प्रदेश। और आज एक दिवसीय शिक्षा मित्रों के सम्मान बचाओ रैली का आयोजन मेरे द्वारा किया गया था। और इसके पहले मैंने दो चरणों में ये कार्यक्रम किया। पच्चीस दिसंबर को मैंने जो है ब्लॉक स्तर पे किया और दो जनवरी दो हज़ार तेईस को मैंने जिला स्तर पे किया। और जिले स्तर का समस्या हमारा प्रदेश में आ चुका है और आज हमने इसको इस रैली को रखा था। और यह रैली इस उद्देश्य से हमने रखा था कि शिक्षा मित्र और सरकार के बीच में जो गैप है, जो समन्वय स्थापित नहीं हो पा रहा है, उसमें समन्वय बनाने की रैली थी। तो निश्चित रूप से हमारे बीच में दो दो विधायक गण आए और अभी हमारी वार्ता स्कूल महानिदेशक श्री विजय किरण आनंद जी से हुई है, जो इस समय बेसिक और माध्यमिक दोनों देख रहे हैं और मुख्यमंत्री जी के बहुत प्रिय अधिकारी हैं। उनसे बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि सकारात्मक पहल चल रही है और आप लोग भी माननीय मुख्यमंत्री जी से प्रयास करिए और हम भी कर रहे हैं। और दो तीन मुद्दे ऐसे थे जो छोटे छोटे जैसे,
तो सर आखिर क्या कारण था कि जो पहले चालीस हजार कर दिया फिर अब दस हजार कर दिया, कोई ऐसी कारण थी या क्या मांगे थी आप लोगों की ये सब किया गया?
देखिए, शिक्षा मित्र अपने संघर्षों के बल पर ही समायोजित हुआ था सहायक अध्यापक के पद पर, और वो दस जो पैंतीस सौ से सीधे पैंतीस हजार और चालीस हजार पचास हजार के वेतन पर गया था। लेकिन दुर्भाग्यवश हमारे ही बीच से कुछ लोगों जो है कोर्ट चले गए और कुछ राजनीतिक व्यवस्था के कारण ही शिक्षा मित्रों को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा या सरकार के द्वारा प्रतिबंधित कर दिया गया और ये वापस हो गए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये भी तो कहा है कि शिक्षा मित्रों के लिए सरकार जब चाहे उस हिसाब से व्यवस्था बना करके उनको अपने हिसाब से समायोजित कर सकती है। उन्होंने बेटेज का दरवाज़ा खोल दिया, उन्होंने उम्र का दरवाज़ा, उम्र का कोई बाउंड नहीं है, शिक्षा मित्र अट्ठावन साल का भी अध्यापक हो सकता है अगर वो अर्हताएं पूरी करता है। तो ये सब सरकार के ऊपर है और सरकार जिस दिन मन बना लेगी उस दिन शिक्षा मित्रों का कल्याण हो जाएगा। तो अब हमने सरकार से समन्वय बना करके और उनके पटल पर मांग रखने का प्रयास किया है और ये अब संघर्ष निरंतर जारी रहेगा। संघर्ष क्या है, ये हमें मिलने मिलाने का क्रम अभी हम अगले महीने प्रयास करेंगे, एक बहुत बड़ा अधिवेशन करेंगे, उसके बाद हम निरंतर वार्ता में लगे रहेंगे। तो हमें पूरा विश्वास है कि इस वर्ष में शिक्षा मित्रों की समस्याओं का
कौशल विकास शिक्षा मंत्री से आप बात किए तो उनका क्या कहना था?
कौशल किशोर जी से जो हमारी बात हुई थी, जो ग्रामीण विकास मंत्री भारत सरकार हैं, उनकी एक अति आवश्यक बैठक आज दिल्ली में लग गई थी, नहीं तो वो हमारे कार्यक्रम में आते और इस कार्यक्रम के मंच से वो सभी शिक्षा मित्रों को संबोधित करते और उनका स्नेह प्यार हमको मिलता। लेकिन उनके प्रतिनिधि के रूप में श्रीमती जया कौशल जी जो विधायक हैं, उनकी पत्नी, वो आई थी और उन्होंने बड़े दमदारी के साथ भरोसा दिलाया है कि मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से बात कराऊंगी और कौशल किशोर जी ने कहा मैं प्रधानमंत्री जी से बात कराऊंगा। तो मैं उन्हें साधुवाद और धन्यवाद आपके माध्यम से देता हूँ और शिक्षा मित्रों की ओर, सभी शिक्षा मित्रों की ओर से कि अगर उन्होंने ऐसा किया तो हम सब उनके आभारी रहेंगे और आभारी हैं कि वो हमारे मंच पर आई। और मुझे भरोसा है कि देखो, सरकार के पास बहुत सारे नियम होते हैं, बहुत सारे व्यवस्था होती है और सरकार चाहेगी तो, माननीय पूर्ववर्ती की सरकार ने चाहा था तो तुरंत हमको सहायक अध्यापक बना दिया था। अगर वर्तमान सरकार चाहेगी तो हमको सहायक अध्यापक बना देगी। हमारे बीच में साठ हजार लोग टेट पास हैं जो पूरी व्यवस्था को, जो विभाग की व्यवस्था है, जो नियमावली है, जो भारत के राजपत्र में है, गाइडलाइंस है, उसको पूरा करते हैं, फिर भी वो नहीं हो पाए। तो हम चाहेंगे और आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी से, माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री से, सरकार के प्रतिनिधियों से चाहेंगे कि शिक्षा मित्र आपके हैं। आठ हजार शिक्षा मित्र हमारा मर गया और कोई पूछने नहीं गया उनके बच्चे कैसे हैं, उनकी फीस कैसे जा रही है, उनकी पढ़ाई कैसे हो रही, उनकी दवाई कैसे हो रही, और निरंतर शिक्षा मित्रों की मौतें हो रही हैं। इसलिए ये बहुत गंभीर विषय है। आप हम मीडिया के और इलेक्ट्रिक और प्रिंट मीडिया के साथियों से आपके चैनल के माध्यम से अनुरोध करेंगे कि हमारी वो पीड़ा है जो आप जमीन से उठा करके अगर ऊपर कर देंगे तो निश्चित रूप से हमारा समाधान हो जाएगा और सबके संज्ञान में विस्तृत रूप से लाने का काम हमारी मीडिया ही करती है। तो हमें सब पर भरोसा है और निश्चित रूप से आज आप लोगों का बड़ा अतुलनीय प्यार और सहयोग मिला और शिक्षा मित्रों का सहयोग मिला, प्रतिनिधियों का सहयोग मिला, अधिकारियों का सहयोग मिला, हमारा कार्यक्रम सफल रहा और आगे उम्मीद करते हैं कि आप सबके माध्यम से हमारा कार्यक्रम सफल होता रहेगा, हमारी समस्याओं का निदान होगा।
आपने सुना यहाँ पे जो शिक्षा मित्र जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उनका साफ तौर पे योगी सरकार से मांग है कि हमारे सम्मान की रक्षा करे और हमें जो चालीस हज़ार रुपये वेतन देते थे वो लागू करे। जो दस हज़ार वेतन मिल रहा है उसमें हमारा जो जीवन यापन नहीं हो रहा है, उसकी वजह से कितने ऐसे शिक्षा मित्र जो अपनी जान गंवा दिए, अपना रोजी रोटी नहीं चला पाए, उसके लेकर आज मांग किया जा रहा है। साफ तौर पर उनका यही कहना है कि योगी सरकार जो है हमारी बातों को सुने और हमारी जो मांग है उसको पूरा करे। और इसी के लिए देखते हुए जो यहाँ पे तमाम शिक्षा मित्र जो जुटे हुए हैं वो पूरी तरह से योगी सरकार से अपनी मांगों को पूरा करने के लिए यहाँ पे पूरी अपने धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ में उनका ये भी कहना है कि लगातार हम अपनी ये मांग को करते रहेंगे जब तक योगी सरकार हमारे हित में फैसला नहीं दे देते हैं। कैमरामैन सुधीर के साथ सुहानी सिंह, लखनऊ।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।